Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, कल पाँच दिसंबर है और तैयारी तो अब तो हो गई होगी। अब बहुत सारे लोग जो है सेंटर पर पहुंच गए होंगे, जिनका आउट ऑफ स्टेशन है वो अपने अपने स्थान पर पहुंच गए होंगे, क्योंकि कल जो है साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह तक पेपर होना है। नौ बजे किसी भी हाल में आपको सेंटर पर पहुंच जाना है। तो आपको सेंटर पर आठ, साढ़े आठ, नौ के पहले पहुंच जाना है किसी भी हाल में, क्योंकि नौ बजे एंट्री करवाना शुरू कर देंगे। और एग्ज़ाम सेंटर पर जाने से पहले आपको ध्यान देना है दोस्तों। पहली बात यह है कि आपको एडमिट कार्ड ले लेना है साथ में। एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको दो फ़ोटो रख लेने हैं, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी क्या है कि हो सकता है किसी के एडमिट कार्ड में फ़ोटो मेंशन ना हो, तो फ़ोटो रख लेना है आप। तो दो फ़ोटो रख लीजिएगा, और जिनमें फ़ोटो है जिनके एडमिट कार्ड में, तो उनको जो है उनको भी रख लेना, कोई दिक्कत नहीं, रख सकते हैं अपना। तो एक दो फ़ोटो अपना अपना ले लीजिएगा एडमिट कार्ड के साथ, साथ ही एक आ, अपना आइडेंटिटी जो है प्रूफ ले लीजिएगा, आधार कार्ड वगैरह, और उसके साथ ही एक फ़ोटो ले लेना और उसकी एक फ़ोटो कॉपी साथ ओरिजिनल कॉपी, ठीक है, और अपना एडमिट कार्ड साथ में एक पानी की बोतल ले लेना, एक वॉच ले लेना अपना टाइम मैनेजमेंट के लिए, और दो जो है ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ले लेना है, जो कि गोला मारने वाली आती है। आप किसी भी दुकान पर जाएंगे तो वहाँ पर बोलेंगे तो वो दे देगा, रखे रहेगा, मिल जाती है, ठीक है। तो जो गोला मारने वाली होगी उसी को लेना है, क्योंकि वहाँ पर आपको टाइम ज़्यादा फिल करने में ना लगे। पतली लेके जाएंगे और वहाँ पे भर रहे हैं भर रहे हैं, इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा, तो पेन ले लीजिएगा गोला भरने वाली, एक आती है पेन, ठीक है, रोरिटो करके आप उसको ले लीजिएगा। और उसके बाद आप सेंटर पर पहुंच जाइएगा आराम से नौ बजे, किसी भी हाल में वो सेंटर पर आपको वहाँ पर आपको एंट्री करवा देंगे वो लोग, क्योंकि साढ़े नौ से पेपर देना है, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह। इसके बाद पेपर मिल, जैसे ही आप हाल में पहुँचेंगे आपको सबसे पहले ओ एम आर सीट मिलेगी, जिसमें कि आपको अपने डाटा जो है फिल करने होंगे, जिसमें कि आप अनुक्रमांक होंगे आपकी और रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह उसमें फिल करने होंगे। तो उसको ध्यान से भरना है, कहीं कोई गलती ना होने पाए, वरना कहीं कुछ मिस्टेक हो गया गोला भरने में या आपके डिजिट कोई फिल कर रहे हैं उसमें कोई गलती हो गई, तब दिक्कत होगी, सारी मेहनत आपकी बर्बाद हो जाएगी। तो ध्यान देना है, बहुत आसानी आराम से उसको देखना है, उसके बाद भरना है। इसके बाद फिर आपको ओ एम आर सीट के बाद मिलता है पेपर। पेपर जैसे ही मिलेगा, पेपर तो देखना है, पेपर कैसे आएगा वो तो कल आपको पता चलेगा। और पेपर अच्छा होगा, तैयारी अच्छी होगी तो पेपर भी अच्छा ही होगा।
पेपर जैसे मिलेगा आपको गोला ध्यान देना है, पेपर के बाद गोला नहीं भरना है कि कुछ लोग क्या है कर लेते हैं, प्रश्न जैसे पेपर मिलेगा फटाफट अपने कर लेंगे पूरा। लास्ट में जब पंद्रह मिनट वाली जो बेल लगती है, पंद्रह या दस मिनट जो भी लगती है, तो इमरजेंसी जो बेल लगेगी वहाँ पर, तो वो लोग क्या करेंगे, अच्छा बेल लगी चलो आप फटाफट क्या है गोला भर रहे हैं, कहीं पता चला बी का ए कर दे रहे हैं, बी का सी कर दे रहे हैं, जहाँ ए भरना वहाँ डी लगा दे रहे हैं, तो यहाँ गलतियाँ हो जाती है। ध्यान देना है, अपने अपने हिसाब से आपको टाइम मैनेज करके चलना है और गोली को साथ साथ भर लेना है, छोड़ना नहीं है। तो इन सब बातों को ध्यान देना है दोस्तों, और एग्ज़ाम सेंटर पर आराम से टाइम पर पहुंच जाना है। ये नहीं कि अब साढ़े नौ है पेपर तो अब सवा नौ पर वहाँ पहुँच रहे हो तुम, ये सब ध्यान देना है। तो सभी दोस्तों को ऑल द बेस्ट है, पेपर अच्छा होगा। कल मिलते हैं आप लोगों से। और यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण सूचकांक है, इसको देख लेते हैं एक सरसरी निगाह से। वैसे जो सूचकांक पूछे जाते हैं वो ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इंडिया की रैंकिंग पूछ ली जाती है, संस्था कौन सी जारी करती कभी-कभी पूछ लेते हैं, और कौन सी कंट्री नंबर वन होती, इन सब की चांस पूछे जाने के कम होते हैं। रैंक पूछ लेता है कौन सी रैंक है। तो यहाँ पर थोड़ा एक सरसरी निगाह से देख लेते हैं। बाकी इसका पिक मैं अपने Telegram channel at the rate U P P C S kingdom पर भी मिल जाएगी आपको, ठीक है। U P P C S kingdom, वहाँ पर आपको इसका पिक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बता दे रहे हैं, इनको उनको ध्यान देना है आपको, पूछे जाने के चांस ज़्यादा होते हैं। जैसे कि अभी हाल ही में जारी हुआ है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022, ये अभी जारी हुआ है। 2022 का प्रदर्शन सूचकांक है जलवायु परिवर्तन। इसमें इंडिया की रैंक पहले भी 10 थी, अब भी 10 ही है। और इसमें पहले जो हुआ करता था देश वो स्वीडन था, लेकिन अब बदल गया है 2022 वाले में, 2021 में स्वीडन था। तो ध्यान देना है, डेनमार्क जो है नंबर वन कंट्री है। इंडिया की रैंकिंग जो है वो दसवीं रैंक है जलवायु प्रदर्शन प्रदर्शन सूचकांक में। बाईसवीं भुखमरी सूचकांक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बेलारूस इसमें नंबर वन कंट्री है, अपने प्यारे भारत की रैंकिंग 101 है। पिछले में देखेंगे तो चौरानवे थी, अब 101 हो गई, तो पूछा जा सकता है, ठीक है। थोड़ा हालत और ख़राब हो चुकी है भुखमरी के केस में। और भुखमरी सूचकांक जो है किसके द्वारा जारी किया जाता है तो पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। वैसे जो पूछेगा इंडिया की रैंक ही पूछेगा, ठीक है। तो एक सौ एक याद रखो। और बेलारूस जो है वो नंबर वन कंट्री है। बाकी इसको संयुक्त रूप से जो है दो गैर एन पी ओ हैं, यानी कि जो गैर सरकारी संगठन है, कंसर्न वर्ल्ड वाइड तथा बेल्ट हंगर हेल्प द्वारा जो है जारी किया जाता है। तो ये नाम आप याद रखो, इंडिया की रैंकिंग याद रख लो। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत की रैंकिंग इकहत्तर है, नंबर वन कंट्री आयरलैंड है। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2021 में डेनमार्क नंबर वन है और इंडिया की रैंकिंग जो है वो 79 है। वैश्विक नवाचार सूचकांक तो ये भी इंपॉर्टेंट है, वैश्विक भुखमरी के साथ साथ नवाचार में इंडिया की रैंकिंग छियालीस है, क्योंकि ये टॉप फिफ्टी में है। पिछले इसकी रैंकिंग जो है अड़तालीस थी, अब छियालीस हो गई है।
तो ये टॉप फिफ्टी में पूछा जा सकता है। वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत की रैंकिंग छियालीस है और स्विट्जरलैंड नंबर वन कंट्री है। वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 में चाइना नंबर वन है, अपना प्यारा भारत दूसरे स्थान पर है। वैश्विक युवा विकास सूचकांक में सिंगापुर नंबर वन है, इंडिया की रैंकिंग 122 है। वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक में दसवां रैंक है अपने प्यारे भारत का, और जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भी तो दसवीं ही रैंक थी, अभी यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है। इसके साथ ही आपको याद रखना है शांति सूचकांक, ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो शांति सूचकांक में अपने प्यारा भारत जो है एक सौ पैंतीस नंबर पर है और सबसे शांत जो देश है यह आइसलैंड है। वर्ल्ड गेमिंग इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग चौदह है, इंडोनेशिया नंबर वन है। आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक, ये भी इम्पोर्टेंट है जो कि आईएमडी के द्वारा जारी किया जाता है, ये कभी-कभी एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है। तो इंडिया की रैंकिंग याद रखना है फोर्टी थ्री है, काफ़ी दिनों से फोर्टी थ्री है। स्विट्जरलैंड इसमें नंबर वन कंट्री है। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में फिनलैंड नंबर वन है, भारत का स्थान 120 है। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत की रैंकिंग सत्तासी है, स्वीडन नंबर वन है। प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक ये भी इंपॉर्टेंट को ध्यान रखना है, नॉर्वे नंबर वन है, इंडिया की रैंकिंग 142 है। विश्व प्रसन्नता सूचकांक रिपोर्ट 2021 फाइन फिनलैंड जो है नंबर वन है और एक सौ उनतालीस रैंक भारत की है। लैंगिक अंतराल सूचकांक में देखेंगे तो आइसलैंड नंबर वन है और 140 रैंक जो है वो भारत की है। Business to customer B T to तो B to C e commerce index में क्या है, स्विट्जरलैंड नंबर वन, भारत का स्थान इकहत्तरवां है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में अमेरिका नंबर वन है, भारत का स्थान चालीस है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक सिंगापुर नंबर वन है, इंडिया की रैंकिंग एक सौ इक्कीस है। लोकतंत्र सूचकांक नंबर वन जो है नॉर्वे है, ठीक है, ध्यान देना है। लोकतंत्र हो गया और एक आता है आपका प्रेस स्वतंत्रता, इन दोनों में नॉर्वे नंबर वन है। तिरपन स्थान जो है ये प्यारे भारत का है, तिरपन स्थान लोकतंत्र सूचकांक में, ठीक है। और प्रेस में भी जो है ये नॉर्वे नंबर वन है और प्रेस में जबकि तिरपन रैंक नहीं, एक सौ बयालीस है। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक में मोजाम्बिक नंबर वन है, भारत का स्थान सातवां है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में न्यूजीलैंड और डेनमार्क नंबर वन है, छियासी स्थान जो है भारत है, तो भ्रष्टाचार इंपॉर्टेंट को ध्यान देना है। मानव स्वतंत्रता सूचकांक में न्यूजीलैंड नंबर वन है और एक सौ ग्यारह रैंक जो है वो प्यारे भारत की है। आईएमडी विश्व प्रतिभा प्रतिभा सूचकांक 2020, एक अभी आप देख रहे हैं प्रति स्पर्धात्मकता सूचकांक देख के आ रहे हैं, उसमें तिरालीस थी, ध्यान देना है। ये है विश्व प्रतिभा सूचकांक, इसमें देखेंगे तो भारत की रैंकिंग बासठ है, स्विट्जरलैंड नंबर वन है।
मानव पूंजी सूचकांक में सिंगापुर नंबर वन है, भारत का स्थान 116 है। पर्यावरण निष्पादन सूचकांक में डेनमार्क नंबर वन है, भारत का स्थान एक सौ अड़सठ है। रियल इस्टेट में देखेंगे तो ग्लोबल वैश्विक रियल इस्टेट पारदर्शिता सूचकांक में देखेंगे यूनाइटेड किंगडम में नंबर वन है, चौंतीस स्थान भारत का है। पहला वैश्विक देखो, पहला वैश्विक जारी किया गया है, उस इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, पूछा जा सकता है। पहला वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक में भारत का स्थान छिहत्तरवां है और डेनमार्क नंबर वन है। Ease of doing most important है, ease of doing business India की रैंकिंग जो है वो तिरसठ है और न्यूजीलैंड नंबर वन है। मानव विकास सूचकांक में देखेंगे तो नॉर्वे नंबर वन है, एक सौ इकतीस जो है भारत की रैंकिंग है। लेटगम समृद्धि सूचकांक में डेनमार्क नंबर वन है, भारत की रैंकिंग एक सौ एक है। एक सौ एक और किसमें देख के आ रहे हो आप, भुखमरी में, ठीक है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में अफगानिस्तान नंबर वन है, आठवां स्थान अपने प्यारे भारत का है। एशिया पावर इंडेक्स में अमेरिका नंबर वन है, प्यारा भारत चौथे स्थान पर है। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 स्विट्जरलैंड नंबर वन है और भारत का स्थान जो है वो 72 है। तो कुछ इंपॉर्टेंट रहे, इसका जो है पिक आपको मिल जाएगा at the rate U P P C S kingdom पर, आप एक बार इसको देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल समराइज वे में है किस रैंक में कौन सा देश है और अपने प्यारे भारत का स्थान कौन सा है, ठीक है दोस्तों। तो ऑल द बेस्ट सभी को, मिलते हैं आप लोगों से कल। Thanks for watching.